बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट जो कहीं ना कहीं जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, वो एमबीए करना चाहते हैं, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस उनको मिलते हैं जहां से वो डिस्टेंस से कर सकते हैं। दोस्तों DISTANCE EDUCATION एक बहुत ही काम का, जिसको दूरस्थ शिक्षा भी बोलते हैं हिंदी में, ये बहुत ही काम का और बहुत ज्यादा उपयोगी एक प्रावधान है, एक सिस्टम है जहां से अपनी एजुकेशन को आप आगे लेकर जा सकते हैं। जिसने भी अपनी कोई भी एजुकेशन बीच में ही छोड़ दी है, ब्रेक हो गया है, तो वो आगे अपनी एजुकेशन को स्टार्ट कर सकता है, फिर चाहे आप किसी भी एज में हैं। DISTANCE EDUCATION क्या है, कैसे काम करता है, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज हैं, कैसे अप्रूवल मिलता है, उन सब के बारे में बताऊंगा अपनी इस वीडियो में। दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है university india। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों हालांकि हमने कई सारी यूनिवर्सिटीज को रिव्यू किया है आज तक, कई सारी यूनिवर्सिटीज को विजिट भी किया है। दूरस्थ शिक्षा मतलब कि DISTANCE EDUCATION, DISTANCE EDUCATION पर भी हमने कई वीडियोस बनाई हैं, बट आज जो हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में काफी सारे उसके प्लस पॉइंट्स बताएंगे, क्योंकि अब जैसे ही कोविड नाइनटीन चला, जैसे ही ये कोरोना काल चला, उसमें कई सारे स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिए। इवन जो रेगुलर पढ़ रहे थे वो भी एक तरह से डिस्टेंस के एजुकेशन के ही स्टूडेंट्स बन गए। ऑनलाइन एजुकेशन जरूर चल रही है, ऑनलाइन क्लासेस जरूर चल रही हैं, बट आप समझ सकते हैं उसका लेवल कितना अच्छा है। दोस्तों है क्या चीज DISTANCE EDUCATION में? आप कोई भी कोर्स करना चाहते हैं, आपकी एजुकेशन किसी भी तरह से छूट गई थी, किसी भी तरह से ब्रेक लग गया उसके अंदर, ग्रेजुएशन की मास्टर्स नहीं कर पाए या ट्वेल्थ की ग्रेजुएशन नहीं कर पाए, तो ये सब करने के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अभी पिछले दो तीन सालों के अंदर अंदर बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज को अप्रूवल मिले हैं जो DISTANCE EDUCATION दे सकते हैं, जो DISTANCE EDUCATION के थ्रू आपके एडमिशंस ले सकते हैं। अब दोस्तों है क्या चीज, अगर हम बात करें इसके अप्रूवल की, तो पहले इग्नू से अप्रूवल मिलता था हमेशा। देखा जाए अगर आप देखोगे तो इग्नू से ही ज्यादा डिस्टेंस के अप्रूवल मिलते थे सभी यूनिवर्सिटीज को, जितनी प्राइवेट यूनिवर्सिटी चलती थी या कोई भी यूनिवर्सिटी चलना चाहती थी। अब उसी में डैप बन गया है, मतलब कि DISTANCE EDUCATION ब्यूरो, यूजीसी ही का एक पार्ट है ये, तो वहां से अप्रूवल लेना पड़ता है। हर एक यूनिवर्सिटी को कुछ कुछ कोर्स दिए जाते हैं, किसी को छह कोर्स मिले हैं, किसी को आठ, किसी को दस, डिपेंड करता है। कई यूनिवर्सिटी को बीस बीस कोर्स का अप्रूवल है। तो DISTANCE EDUCATION लेने के लिए सबसे पहले तो आप ये देख लें कि उस यूनिवर्सिटी को अप्रूवल कब मिला, किन किन कोर्सेज का अप्रूवल मिला, क्योंकि कई बार होता क्या है कि कुछ यूनिवर्सिटीज को डिस्टेंस का अप्रूवल नहीं है, कोई और अप्रूवल है, बट वो डिस्टेंस बोल के आपका एडमिशन ले लेते हैं। और सबसे ज्यादा इसका शिकार कौन होते हैं, ये टेक्निकल कोर्स वाले, मतलब डिप्लोमा, बीटेक, एमटेक। यूनिवर्सिटीज कुछ और मोड में चला रही है, सोचते हैं डिस्टेंस में चला रही है, एडमिशन ले लेते हैं और बाद में इनको प्रॉब्लम्स होती हैं। DISTANCE EDUCATION बहुत ही कारगर है, बहुत ही काम का है। आपने अपनी एजुकेशन बीच में छोड़ दी है, आप एडमिशन ले सकते हैं। हो सकता है कुछ यूनिवर्सिटी के पास ऑनलाइन एग्जाम्स कराने की परमिशन हो, बट आप उस परमिशन को आप जरूर देख लेना।
DISTANCE EDUCATION के बारे में जो थोड़ा मैंने आपको बताने की कोशिश की, आपको समझ आया होगा। पर दोस्तों फिर भी आपके दिल में कोई भी किसी भी तरह के क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं या हमें Whatsapp करें, हम उस पर आपको सॉल्यूशन देने की कोशिश जरूर करेंगे और आपकी मदद करेंगे जो भी कुछ आपके क्वेश्चंस होंगे। दोस्तों अच्छा लगा हो आज के वीडियो, हमारे चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की Educational videos आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारे वीडियो के साथ बने रहने के लिए।